आज मजदूर दिवस है, आप सभी को बधाई। आज इस एपिसोड में मैं बात करने वाला हूं कि मजदूर को लेकर, मजदूर संगठन, उनकी राजनीतिक समझ को लेकर डॉक्टर Ambedkar की क्या राय थी। 1942 में जब वो लेबर मेंबर थे वायसराय के एग्जीक्यूटिव काउंसिल में, उस समय उन्होंने एक शानदार भाषण दिया था। मजदूरों की एक श्रमिक संगठन की सभा थी दिल्ली में। उस भाषण की चर्चा करूंगा और ये सवाल पहले छोड़ देता हूं कि आज कोई ऐसा मिनिस्टर जो कि केंद्र सरकार में हो, क्या वैसा भाषण मजदूरों के बारे में दे सकता है? दोस्तों, ratan lal बोल रहा हूं और आप देख रहे हैं ambedkarnama। चलिए अब शुरू करते हैं कहानी। जैसा कि आप जानते हैं, डॉक्टर Ambedkar एक multi dimensional, multilingual, versatile scholar रहे हैं। All in one, double PhD, one from America, another from London. Historian, economist, sociologist, academician, journalist, social reformer, trade unionist, leader and statesman. Ambedkar साहब को प-, पढ़ना एक वांग्मय की तरह है। न्यूमरस रीडिंग हो सकते हैं, असंख्य पठन, और हो भी रहे हैं। डॉक्टर Ambedkar का इस्तेमाल वैसे लोग भी कर रहे हैं जो उनके विचारों के घोर शत्रु हैं। ऐसी स्थिति में यही कहा जा सकता है, जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूर्ति, मूर्ति देखी तिन तैसी। डॉक्टर Ambedkar का पॉलिटिकल रीडिंग तो हुआ है, समता के लिए राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक आंदोलनों को तेज करने में डॉक्टर Ambedkar के लेखन का उपयोग तो हुआ है, लेकिन बहुत अन्य पहलू हैं जिनमें डॉक्टर Ambedkar का योगदान है, उस पर कोई गंभीर बातचीत नहीं हुई है। वैसे तो डॉक्टर Ambedkar के विचारों की समीक्षा करना असंभव सा है। यदि गवर्नर जनरल के एग्जीक्यूटिव काउंसिल के सदस्य रहते 1942 से 46 के बीच डॉक्टर Ambedkar के व्या-, व्याख्यानों और कार्यों को देखें, तकरीबन 1200 पेज की किताब बनती है। अंग्रेजी का वॉल्यूम 10 देख सकते हैं। अन्य जगहों पर अनेक व्याख्यान और संदर्भ हैं, सभी मुद्दों को समेटना संभव नहीं है। खासतौर से श्रमिक वर्ग के बारे में उन्होंने बहुत सारे काम किए थे। इस एपिसोड में वो चर्चा नहीं करूंगा। इसमें थ्योरेटिकल अंडरस्टैंडिंग क्या थी इस पर बात करने जा रहा हूं। डॉक्टर Ambedkar 20 जुलाई 1942 को वायसराय के एग्जीक्यूटिव काउंसिल में श्रम सदस्य, लेबर मेंबर नियुक्त हुए। यह वह दौर था जब द्वितीय विश्व युद्ध, सेकेंड वर्ल्ड वार चल रहा था। दुनिया के कई देशों में संसदीय लोकतंत्र की स्थापना हो चुकी थी और भारत में भी आज़ादी की बात चल रही थी। लेकिन इटली, जर्मनी, रूस और स्पेन में इस व्यवस्था के खिलाफ विद्रोह हुए, संसदीय जनतंत्र के खिलाफ विद्रोह हुए।
ऐसी स्थिति में इंडियन फेडरेशन ऑफ लेबर के तत्वाधान में 8 से 17 सितंबर 1943 में एक अखिल भारतीय कार्मिक संघ की ओर से एक अध्ययन शिविर आयोजित किया गया था। डॉक्टर Ambedkar समापन सत्र में भाषण देने गए थे और उन्होंने कहा, बहुत दिलचस्प है। उन्होंने कहा कि देश और दुनिया के ज़्यादातर देशों में आज संसदीय लोकतंत्र है। देश में अभी मजदूरों के क्या हालात है, इस संदर्भ में डॉक्टर Ambedkar का व्याख्यान और अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है। उनके इस व्याख्यान के दो भाग हैं। पहला, संसदीय लोकतंत्र की असफलताओं की समीक्षा और दूसरा, मजदूर वर्ग के कार्य और रणनीति की समीक्षा और भविष्य की रणनीति। उन्होंने कहा, जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के उद्भव की चर्चा करते हुए डॉक्टर Ambedkar ने कहा कि यह व्यवस्था लंबे और खूनी संघर्ष के द्वारा प्राप्त किया गया। यह महसूस किया गया कि यह शासन पद्धति सर्वश्रेष्ठ है। यह एक ऐसा स्वर्णिम युग लाएगी जिसमें प्रत्येक व्यक्ति को स्वतंत्रता, संपत्ति और खुशहाली का अधिकार प्राप्त होगा। संसदीय लोकतंत्र में लोकप्रिय लोकप्रिय सरकार के सभी चिन्ह होते हैं। यदि केवल तानाशाह ही संसदीय लोकतंत्र के खिलाफ होते तो कोई फर्क नहीं पड़ता। जहां लोग तानाशाही के विरोधी थे, अर्थात संसदीय लोकतंत्र के प्रति प्रतिबद्ध लोग थे, उनके बीच ही बेचैनी है। और यही बात डॉक्टर Ambedkar के लिए प्रस्थान बिंदु है। उन्होंने कहा कि यह आम जनता के लिए स्वतंत्रता, संपत्ति अथवा खुशहाली के अधिकार के आश्वासन के प्रति असफल रहा है। इस असफलता के मूल में गलत विचारधारा अथवा गलत संगठन अथवा दोनों हो सकता है। सबसे पहले वो विचारधारा पर बात करते हैं कि विचारधारा में क्या गड़बड़ी है। पहली बात जो उठा रहे हैं, कह रहे हैं कि संसदीय लोकतंत्र को नष्ट करने वाली चीज है करार की स्वतंत्रता का विचार। इसने आर्थिक असमानताओं की ओर ध्यान नहीं दिया और विचार नहीं किया कि करार करने वाले पक्षों के बीच क्या परिणाम निकलेंगे यदि पक्ष दोनों पार्टी असमान हों। दूसरी बात, इस बात की कभी परवाह नहीं की कि करार की स्वतंत्रता ने सशक्त को अवसर दिया कि वह कमजोर को धोखा दे सकता है। परिणाम यह हुआ कि स्वतंत्रता की हिमायती होते हुए भी गरीबों, दलितों और वंचितों की आर्थिक विषमताओं को बढ़ाया गया, उसको खत्म नहीं किया गया। तीसरे, यह समझ पाने की असफलता कि जहां कोई भी सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र न हो, वहां राजनीतिक लोकतंत्र नहीं हो सकता। सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र राजनीतिक लोकतंत्र के स्नायु और तंत्र हैं। ये स्नायु और तंत्र जितने मजबूत होते हैं उतना ही शरीर सशक्त होता है। चौथा, संसदीय लोकतंत्र ने स्वतंत्रता की चाहत का विकास किया, परंतु समानता के प्रति इसने नकारात्मक रुख अपनाया। यह समानता के महत्व को अनुभव करने में असफल रहा और इसने स्वतंत्रता और समानता के बीच संतुलन बनाने का प्रयास नहीं किया, जिसका परिणाम यह हुआ कि स्वतंत्रता ने समानता को निगल लिया और असमानता को पनपने दिया। कि संविधान में सब लोग स्वतंत्र हैं, लेकिन असमानता को कैसे दूर किया जाए इसके लिए एफर्ट्स नहीं हुए। आजकल चुनाव है, बहुत इसमें चर्चा चल रही है, कांग्रेस के घोषणा पत्र की भी बहुत चर्चा है, देखते हैं क्या होता है। अगली बात संगठन पे कह रहे हैं कि विचारधारा से अधिक लोकतंत्र का त्रुटिपूर्ण जो संगठन है वो उत्तरदायी है। पहला, सभी राजनीतिक समाज दो वर्गों, शासक और शासित में विभाजित है और शासक सदैव शासक वर्ग के होते हैं और शासित कभी शासक नहीं बन सकता। दूसरा, लोग सरकार की स्थापना करते हैं और उस सरकार को स्वयं पर शासन करने के लिए मुक्त छोड़ देते हैं। वे भूल जाते हैं कि यह सरकार उनकी नहीं है। तीसरा, अतः संसदीय लोकतंत्र की कभी भी ऐसी सरकार नहीं बन पाई जो लोगों की हो अथवा लोगों द्वारा हो, और यही कारण है कि सरकार कभी भी लोगों के लिए नहीं बनी। चौथा, संसदीय लोक, लोकतंत्र लोकप्रिय सरकार का ताना बाना होते हुए भी वास्तव में एक वंशानुगत शासक द्वारा वंशानुगत प्रजा की सरकार है। यही उस राजनीतिक जीवन का अनिष्टकारी संगठन है जिसने संसदीय लोकतंत्र को बिल्कुल असफल बनाया है। अब कह रहे हैं डॉक्टर Ambedkar उस भाषण में कह रहे हैं कि इसके लिए जिम्मेदार कौन है, तो कहते हैं कि गरीब, मजदूर और दलित वर्ग, यही वे वर्ग हैं जो मुख्यतः इस स्थिति के लिए जिम्मेदार हैं। कैसे? कह रहे हैं, पहला, इन वर्गों ने मानव जीवन में आर्थिक तत्व के प्रभाव के प्रति निकट उदासीनता दिखलाई। दूसरा, मार्क्स के विरुद्ध कही जाने वाली बात कि मनुष्य केवल रोटी के लिए जिंदा नहीं रहता, दुर्भाग्यवश सच है। मार्क्स ने इतिहास की आर्थिक व्याख्या का प्रतिपादन सिद्धांत रूप में नहीं बल्कि मजदूरों के को दिशा दिखाने के रूप में किया था कि मजदूर आर्थिक हितों के महत्व को समझें। श्रमिक वर्ग मानवता के सरकार से संबंधित साहित्य से अवगत होने में असफल रहा है। तीसरा, श्रमिक वर्ग के प्रत्येक व्यक्ति को श्रमिकों की परिस्थिति के बारे में रूसो के सोशल कॉन्ट्रैक्ट, मार्क्स के communist manifesto, Pope Leo thirteen के इंसाइक्लिकल के विचारों और जॉन स्टुअर्ट मिल के स्वतंत्रता के विचारों से अवगत होना चाहिए। परंतु श्रमिक वर्ग इन पर इतना ध्यान नहीं देगा जितनी आवश्यकता है। इसके विपरीत श्रमिकों को प्राचीन सम्राटों और महारानियों की असत्य और कल्पित कल्पित कहानियों को पढ़ने में आनंद होता है और वे इस प्रकार का साहित्य पढ़ने के आदी हो गए हैं। चौथा, उन्होंने सरकार में अपना वर्चस्व स्थापित करने की महत्वाकांक्षा नहीं की और इस बात की जरूरत नहीं समझते कि उनके हितों के, की रक्षा के लिए सरकार पर उनका नियंत्रण होना चाहिए। यहाँ तक कि सरकार में उनकी कोई दिलचस्पी नहीं है। डॉक्टर Ambedkar की नज़र में यहाँ पर यह उन तमाम त्रास, त्रासदियों में सबसे बड़ी त्रासदी है जिन्होंने मानवता को उथल-पुथल किया है। और वाकई आजकल लोग सीरियल देखने में, कथा कहानी पढ़ने में ज़्यादा दिलचस्पी लगते हैं, ताली थाली बजाते रहते हैं, लेकिन कैसे मुक्ति होगी इस पर चर्चा नहीं होती, जात के नाम पर वोट देते हैं। अब श्रमिक संघ की भूमिका के बारे में डॉक्टर Ambedkar लिख रहे हैं, मैं मजदूर मजदूर संघों का विरोधी नहीं हूँ, उनसे बहुत उपयोगी उद्देश्य की पूर्ति होती है, परंतु यह मान लेना सबसे बड़ी भूल होगी कि मजदूर संघ श्रमिकों के सभी व्याधियों के लिए रामबाण है। दूसरा, मजदूर संघ कितने भी सशक्त क्यों न हो, फिर भी वे इतने शक्तिशाली नहीं होते कि पूंजीवादियों को पूंजीवाद सही तरीके से चलाने के लिए बाध्य कर सके। तीसरा, मजदूर संघ तभी अधिक प्रभावित होंगे, प्रभावी होंगे जब उनके पीछे श्रमिकों की विश्वसनीय सरकार हो। श्रमिकों को यह उद्देश्य होना चाहिए कि वे सरकार पर नियंत्रण करना अपना लक्ष्य बनाएं। चौथा, जब तक मजदूर संघवाद का उद्देश्य सरकार के नियंत्रण का नहीं होता, तब तक संघ कामगारों को बहुत कम लाभ पहुंचा सकेंगे और मजदूर संघ नेताओं के बीच अनवरत तकरार का स्रोत बने रहेंगे। अब श्रमिक वर्ग और राष्ट्रवाद पे भाषण में वो चर्चा कर रहे हैं, आजकल बहुत ज़्यादा चर्चा में है राष्ट्रवाद। कहते हैं कि राष्ट्रीयता की अपील द्वारा श्रमिक वर्ग भ्रमित हो जाते हैं। दूसरा, श्रमिक वर्ग को प्रत्येक दशा में वो कंगाल है और उसके पास देने के लिए नाम मात्र का धन है। वह तथाकथित राष्ट्रीयता के उद्देश्य के लिए अपना सभी कुछ बलिदान कर देता है। तीसरा, उन्हें यह भी चिंता नहीं रहती कि जिस राष्ट्रीयता के लिए वे बलिदान कर रहे हैं, वे राष्ट्रीयता स्थापित होने के बाद उन्हें सामाजिक और आर्थिक समता प्रदान करेंगे या नहीं करेंगे, ये ये नहीं समझ पाते। चौथा, राष्ट्रीय देश राष्ट्रवाद जो श्रमिकों के बलिदान से पोषित हुआ है, अपने सत्ताधारी स्वामियों के अंतर्गत सर्वहारा वर्ग का शत्रु बन जाता है। Ambedkar ने इस व्यवस्था को शोषण की सबसे खराब स्थिति मानते हुए कहा कि श्रमिकों ने इसे स्वयं अपने ऊपर अधिरोपित कर लिया है। डॉक्टर Ambedkar सिर्फ बताते नहीं हैं वो क्या करें, what is to be done, इसकी भी बात करते हैं, उपाय भी बताते हैं। पहला उपाय, मजदूर संघों की मात्र स्थापना को, स्थापना मात्र को भारत के श्रमिकों के अंतिम उद्देश्य की दृष्टि से नकारा जाए। दूसरा, घोषणा कर देनी चाहिए कि इसका उद्देश्य श्रमिकों को सरकार की सरकार बनाना है, जिसकी पूर्ति के लिए एक राजनीतिक श्रम पार्टी संगठित करनी चाहिए। तीसरा, सांप्रदायिक अथवा पूंजीवादी राजनीतिक पार्टियों से अलग रहना चाहिए। चौथा, श्रमिक कांग्रेस और हिंदू महासभा दोनों के चंगुल से मुक्त होकर भारत की स्वतंत्रता की लड़ाई अच्छे अधिक ढंग से लड़ सकते हैं। पांच, श्रम संगठन राष्ट्रवाद के नाम पर धोखा खाने से अपने को रोक सकता है। छह, सबसे महत्वपूर्ण, श्रम संगठन भारतीय राजनीति की अविवेकता के विरुद्ध सशक्त अवरोध के रूप में कार्य कर सकता है। सात, श्रमिकों को यह अनुभव करना है कि ज्ञान के बिना शक्ति नहीं आती। श्रमिकों को ठोस तरीके से यह सिद्ध करना होगा कि वे अधिक कुशलता से शासन कर सकते हैं। दुर्भाग्यवश भारत के श्रमिकों ने अध्ययन के महत्व को नहीं समझा। श्रमिकों के नेताओं ने यह सीखा है कि उद्योगपतियों को किस प्रकार सिर्फ भला बुरा कहा जाए। तो यहाँ डॉक्टर Ambedkar का जो एम्फेसिस है वो है पॉलिटिकल एक्शन और पॉलिटिकल, अ, प्रोग्राम की। अब इस भाषण को टोटलिटी में अगर आप एनालिसिस करें तो दिलचस्प है। डॉक्टर Ambedkar 1936 में जाति उन्मूलन पर व्याख्यान दे रहे थे, हिंदू धर्म छोड़ने की बात कर रहे थे, और 1943 में सर्वहारा क्रांति की बात कर रहे हैं। Ambedkar के विचारों में वर्ग और जाति के प्रश्न को पुनर्पाठ करने की जरूरत है। Ambedkar जिस समय सर्वहारा क्रांति की बात कर रहे थे, एग्जीक्यूटिव काउंसिल के मेंबर थे। क्या आज कोई श्रमिक, अ, श्रम मंत्री ऐसी विचार रख सकता है? वामपंथ, दक्षिण पंथ, मध्य पंथ से लेकर दलित पंथ तक जो व्यक्ति या विचारक डॉक्टर Ambedkar की भूमिका को सिर्फ दलित मुक्ति से जोड़कर देखते हैं, उन्हें डॉक्टर Ambedkar के इस भाषण को बार-बार पढ़ना चाहिए और ख़ास तौर से वैसे विचारकों को भी पढ़ना चाहिए जो Ambedkar को बुर्जुआ या ब्रिटिश एजेंट के रूप में स्थापित करने की कोशिश करते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण, क्या Ambedkar लेनिन और माओ की तरह भारतीय संदर्भ में मार्क्स को समझने की कोशिश कर रहे थे? इस सवाल के लिए, इस सवाल के साथ इस एपिसोड को यहीं छोड़ रहा हूँ। आप जरूर पढ़िए और अंग्रेजी का वॉल्यूम 10 देखिए, उसमें भाषण मिल जाएगा, और हिंदी वाला जो वॉल्यूम है केंद्रीय, अ, विधानमंडल में Ambedkar, उसमें यह भाषण है, आप जाके पढ़ सकते हैं। पढ़िए, समझिए और इस पर थोड़ा सा बल दीजिए। शुक्रिया, देखते रहिए ambedkarnama।